एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में चीकू नाम की एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। चीकू बहुत ही चंचल और हंसमुख थी, लेकिन उसके दिल में एक सपना था, वह आसमान में ऊंची उड़ान भरना चाहती थी, जैसे बड़ी चिड़ियाएं उड़ती हैं। चीकू के दोस्तों में मुनिया तोता, गुइया गौरैया और बबलू कबूतर थे। वे सभी चीकू को बहुत प्यार करते थे और उसकी मदद करना चाहते थे। एक दिन चीकू ने अपने दोस्तों से कहा, मैं आसमान में ऊंची उड़ान भरना चाहती हूं, लेकिन मुझे डर लगता है। मुनिया तोता ने कहा, चीकू, अगर तुम सच में उड़ना चाहती हो तो तुम्हें अपने डर को हराना होगा। मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि कैसे ऊंचा उड़ना है। गुइया गौरैया ने कहा, हाँ, और मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि हवा में संतुलन कैसे बनाना है। बबलू कबूतर ने कहा, और मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि कैसे लंबी दूरी तक उड़ना है। चीकू बहुत खुश हुई और उसने अपने दोस्तों की सलाह मानने का फैसला किया। अगली सुबह मुनिया तोता, गुइया गौरैया और बबलू कबूतर ने चीकू को सिखाना शुरू किया। मुनिया ने उसे पंख फैलाना और उड़ान भरने का सही तरीका बताया। गुइया ने उसे हवा के साथ संतुलन बनाना सिखाया और बबलू ने उसे लंबे समय तक उड़ान भरने के लिए अभ्यास करवाया। कुछ ही दिनों में चीकू ने अपने दोस्तों की मदद से उड़ान भरना सीख लिया।
सुबह का समय था। पेड़ पर चहचहाते हुए पक्षियों का झुंड था। उनमें से एक छोटा पंछी, चीकू, अपने घोंसले में खुशी खुशी चहक रहा था। मम्मी, मम्मी, आज मैं उड़ने की कोशिश करूंगा, चीकू ने उत्साहित होकर कहा। मम्मी पंछी ने प्यार से कहा, हाँ, चीकू, आज तुम्हारी पहली उड़ान का दिन है। लेकिन ध्यान रखना, धीरज रखना और ज्यादा ऊंचा मत उड़ना। पापा पंछी ने स्मित करते हुए कहा, और अगर तुम्हें कोई परेशानी हो तो तुरंत वापस आ जाना। हम यहाँ हैं। चीकू ने पंख फड़फड़ाते हुए पेड़ की टहनी पर खड़ा होकर उड़ने की कोशिश की। एक, दो, तीन, उड़ान, उसने आत्मविश्वास से कहा। धीरे धीरे वह उड़ता हुआ पास के पेड़ पर पहुंच गया। वाह, मैं उड़ रहा हूँ, चीकू खुशी से चहका। कुछ देर बाद चीकू और उसकी दोस्त गुड्डी साथ खेलते हुए मिले। गुड्डी ने हंसते हुए कहा, चीकू, तुमने तो कमाल कर दिया। चलो, हम और ऊंचा उड़ने की कोशिश करते हैं। चीकू ने उत्साह से कहा, हाँ, चलो। दोनों ऊंचाई पर उड़ने लगे। तभी उन्हें बगुला अंकल दिखे। बगुला गंभीरता से बोला, बच्चे, ध्यान से उड़ो।
आसमान में खतरे भी होते हैं। चीकू और गुड्डी ने बगुले अंकल की बात मानकर सावधानी से उड़ान जारी रखी और फिर अपने पेड़ पर वापस आ गए।